नमस्ते दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। अगर आप भी फेशियल हेयर से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी ही परेशानी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो हम क्या करते हैं, जब हमारे फेस पर हेयर दिखने लगते हैं तो उसको हम रिमूव करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें फॉलो करते हैं, जैसे कि हम लेज़र करवाते हैं, थ्रेडिंग करवाते हैं, वैक्सिंग करवाते हैं, कभी-कभी हम रेज़र का भी यूज़ कर लेते हैं। तो होता क्या है, इससे हमारी जो ग्रोथ होती है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है, साथ ही हेयर जो है और ज़्यादा थिक हो जाते हैं और मोटे होने लगते हैं, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगते हैं। तो इसको रिमूव करने के लिए बहुत ही यूज़फुल सी रेमेडी है, जिसको फॉलो करते ही आपके फेस पर जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। मतलब फेशियल हेयर तो कभी वापस आएंगे ही नहीं, साथ ही साथ आपके फेस पर जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं वो भी जड़ से ख़त्म हो जाएंगे, फेस पर बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा, साथ ही स्किन भी टाइट हो जाएगी। तो इसके लिए आपको वीडियो को फुल वॉच करना है, साथ ही साथ चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहेगी। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कोई भी ऐसा बर्तन जिसको कि आप गैस पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने एक छोटा सा पतीला ले लिया है। अब इसके अंदर डालना है आपको दूध। दूध यहाँ पर आपको पाँच से छः चम्मच लेना है। आप यहाँ पर कच्चा दूध या फिर उबला हुआ दूध, कोई सा भी दूध ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमने छः से सात चम्मच यहाँ पर दूध ले लिया। अब ये आपको क्या करना है, इस दूध को आपको रखना है गैस के ऊपर। इसको हम पहले उबाल लेंगे। तो यहाँ देखिए हम दूध को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। साथ ही साथ अब आपको इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी है, जो कि आप मैं स्टेप बाय स्टेप बताती जाऊंगी। तो यहाँ देखिए हमने इसमें दूध डाल दिया है। अब इसके अंदर हमें डालना है दो चम्मच चीनी। तो यहाँ पर इतने दूध में मीन्स छः चम्मच दूध में हमने दो चम्मच चीनी ली है। तो आप अगर जो रेमेडी है ज़्यादा बना रहे हैं तो दूध की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग आप चीनी भी एक्स्ट्रा कर दीजिएगा। तो यहाँ देखिए हमने दो चम्मच चीनी डाल दी है। इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है और चम्मच को भरकर ही मतलब चीनी डालना, ऐसा नहीं है कंजूसी करनी है कि जैसे दो चम्मच बोला है तो थोड़ा थोड़ा नहीं, चम्मच को फुल भरकर इसमें डालना है। अच्छे से इसको मिक्स करना है। अब यहाँ पर हम डालने वाले हैं थोड़ा सा बेसन। बेसन आप देख लीजिएगा आधा चम्मच के लगभग है। तो यहाँ पर बेसन डालने के बाद इसको साथ ही साथ मिक्स करना है, नहीं तो इसमें घोटले बन जाएंगे या फिर आप कच्चे दूध में ही मिला सकती हैं। तो यहाँ देखिए मैं इस तरीके से मैं जब बनाती हूँ तो इसी तरीके से साथ ही साथ डाल देती हूँ। उसके बाद इसमें डालना है चावल का आटा। चावल के आटे से आपके फेस पर ना बहुत ही अच्छा सा ग्लो आएगा और बेसन जो है अच्छे से जो आपके हेयर्स हैं उसको चिपक जाएगा और इससे आपके हेयर्स को बहुत जल्दी से रिमूव कर देगा और इसकी जड़ को ख़त्म करेगा। तो यहाँ देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही जो इसमें थोड़े से गुटले बन गए हैं इसको भी हम रिमूव कर देंगे, क्योंकि मेरा ध्यान वीडियो बनाने में था और मैंने इसको अच्छे से फेंटा नहीं। अगर आप गर्म दूध में बेसन डालते हैं तो साथ ही साथ उसको चलाना है और गुटले वाला बेसन नहीं लेना है। मीन्स जो गुटले हो जाते हैं ना, वैसा नहीं, चलनी से छान के डालेंगे तो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो मैं इसको अच्छे से इस तरीके से दूसरी चम्मच से इसको जो इसके गुटले हैं उनको अच्छे से इस तरीके से इसमें मिक्स कर देना है। तो यहाँ देखिए जब गुटले अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसके अंदर आपको डालना है, अब इसके अंदर आपको डालनी है एक पिंच हल्दी। हल्दी अगर कस्तूरी हल्दी है तो उसको भी डाल दें, नहीं तो आप नॉर्मल हल्दी जो खाने में यूज़ करते हैं वो डालनी है और थोड़ी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है, नहीं तो जो फेस पे है ना पीला कलर आ जाएगा। तो यहाँ देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसकी कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए क्योंकि जब इसको आप ठंडा करेंगे तो और ज़्यादा ये थिक हो जाएगा। तो यहाँ देखिए एक रनी सा पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब आपको इसको ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद आपको इसको फेस पर लगाना है। तो सबसे पहले इसको हम किसी भी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो है, जो ये होम रेमेडी है ना, ट्रस्ट मी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इससे आपके फेशियल हेयर जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। बट ऐसा नहीं है कि इसको लगाते ही ख़त्म हो जाएंगे। आपको एटलीस्ट इसको तीन से चार बार अप्लाई करना है। मीन्स आपको एक महीने तक इसका यूज़ करना है, डेली नहीं करना है। तीन से चार दिन बाद, दो हफ्ते बाद, एक हफ्ते बाद इस तरीके से लगाना है। तो जो आपके फेशियल हेयर है जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। तो इसको रिमूव कैसे करना है, क्या करना है, वीडियो में बने रहें। तो यहाँ देखिए सबसे पहले इसको फेस को आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है। आप चाहे तो फेस को वॉश भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फेस तो वॉश था और मैंने ऐसा कुछ लगाया भी नहीं था, तो बस एक मैंने वाइप से अच्छे से फेस को क्लीन कर लिया है, जिससे कि फेस पर जो भी टीका वगैरह है, क्योंकि पूजा वूजा करने के बाद टीका रहता ही है, उसको रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद आप यहाँ पर इसको अच्छे से सुखा लेंगे फेस को, क्योंकि वाइप जब हम करते हैं तो फेस थोड़ा थोड़ा सा गीला हो जाता है। तो अच्छे से जब ड्राई हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, ये फेस को आपको लगा लेना है। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ पर भी आपके अनवांटेड हेयर है वहाँ पर लगाना है। आप इसको पूरे फेस पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें जो चावल के आटे का यूज़ किया ना, इससे आपके फेस पर बहुत अच्छा सा ग्लो आएगा। साथ ही बेसन से, बेसन के तो आपको गुण पता ही होंगे, क्योंकि बेसन हम काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं। हमारी दादी नानी उपटन में इसका यूज़ किया करती थी। बहुत ही अच्छा है बेसन से अगर आप नॉर्मल भी फेस वॉश करते हैं तो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो इसको हम एक थिक सी लेयर लगा लेनी है। अगर आप चाहे तो इसको पतला भी बना सकते हैं, पतला लगाने के बाद जल्दी ड्राई हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने थिक सी लेयर लगाई है, जिससे कि जो चावल वगैरह हमने चावल का आटा वगैरह यूज़ किया है ना, इससे हमारे फेस पर अच्छे से लग जाए और साथ ही इसका जो गुडनेस है हमारे फेस पर आ जाए। तो यहाँ देखिए हमने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया। अब इसको आपको ड्राई होने देना है, एटलीस्ट पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको ड्राई होने देना है। आप अपने घर के और काम कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये ड्राई हो गया, थोड़ा सा चिपचिपा है, इसी तरीके से होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपके हेयर्स हैं अपोजिट तरफ से आपको इसको रिमूव करना है। सर्कल में इस तरीके से धीरे धीरे हाथ से इस तरीके से रिमूव करना है। पूरी तरीके से इसको नहीं हटाना है, बस क्योंकि ये चिपचिपा सा है ना, तो ऐसे रिमूव करेंगे। जो हमने इसको बीस मिनट लगा के रखा है ना, तो इससे क्या हुआ, जो हमारे फेस के हेयर्स हैं उनकी जड़ें वीक हो गई हैं। अब इसको हम इस तरीके से रिमूव करेंगे तो वो हेयर्स है ना बहुत जल्दी से निकल जाएंगे, मीन्स जड़ें निकल जाएंगी।
तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको रिमूव करना है ऊपर की तरफ, क्योंकि हमारे ये साइड से बहुत ज़्यादा हेयर उससे होते हैं, ईयर्स के साइड से, साथ ही अपर लिप्स में और हमारे चिन एरिया पर धीरे धीरे हार्मोन चेंज होने की वजह से हेयर आ जाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको करना है इस तरीके से। और नोज़ एरिया पर अच्छे से मसाज करना है, जिससे कि जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आपको ज़्यादा हाथ को प्रेस नहीं करना है, बस हल्के हाथ से रिमूव करना है। तो धीरे धीरे जो भी हेयर्स हैं वो टूट जाएंगे और धीरे धीरे जो आपके फेस की जड़, मतलब हेयर्स की जो जड़ है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे और फेस पे बहुत ही अच्छा सा ग्लो आएगा। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसको रिमूव कर लिया। एटलीस्ट आपको चार से पाँच मिनट तक इसी तरीके से हल्के हाथ से करना है। ये देखिए अब आपको क्या करना है, जब ये हो जाए उसके बाद आपको फेस को वॉश कर लेना है। तो यहाँ देखिए वॉश कर लिया, आपको दिख रहा होगा फेस पर बहुत ही अच्छा सा ग्लो आ गया है, फेस हेयर हो गया, थोड़ा सा रेडिश हो गया, क्योंकि जब हम कोई चीज़ लगाते हैं फेस पर, जब उसको हटाते हैं ना तो थोड़ी सी रेडनेस आ जाती है, मेरे फेस पर आ जाती है, क्योंकि मेरी स्किन ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। तो यहाँ देखिए अच्छे से हमने इसको रिमूव कर लिया, फेस को ड्राई कर लिया। अब यहाँ पर आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो वो आपको लगा लेना है। तो यहाँ देखिए यहाँ पे मैं द मॉम्स को का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा है ये वाला, तो आप चाहें तो इसको ले सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। बस लगा लेना है, इसको लगाती ही ना फेस पर बहुत ही ज़्यादा पसीना आता है, स्वेटिंग होती है और बाद में फेस पर बहुत ही अच्छा सा ग्लो आ जाता है। तो ये देखिए हमारे फेस पर धीरे धीरे जो ग्रोथ है हेयर्स की वो कम हो जाएगी। आप इस रेमेडी को अपने हाथों पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी यूज़फुल लगी है तो लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ आप कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आप मुझे किस शहर या किस सिटी से देख रहे हैं, जानकर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में, तब के तब के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.